हेलो एवरीवन, मैं Sumangupta आप सबका एक बार फिर से अपने YouTube channel creative and learn में स्वागत करती हूँ।
लंच बॉक्स में पैक करके देना हो या डिनर की प्रिपरेशन करनी हो तो कम मसालों में बने bharva baingan is the best for serving as a main dish. ऐसे स्वादिष्ट bharva baingan आप बनाकर खिलाएंगे ना तो परिवार में आधा किलो नहीं एक किलो बैंगन लगेगा। और एक और बात कहूँ, चालीस रुपये किलो हैं, सस्ते हैं बैंगन। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
कि यहाँ पर मैंने आधा किलो छोटे बैंगन लिए हैं। इसमें मसाला फिल करने के लिए यहाँ पे दो छोटे चम्मच मीठी सौंफ लिया है, एक छोटा चम्मच यहाँ पर जीरा लिया है, एक चौथाई छोटा चम्मच यहाँ पे मेथी दाना लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर लिया है एक चौथाई छोटा चम्मच, एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने लाल पिसी मिर्च ली है, एक छोटा चम्मच नमक लिया है, आधा छोटा चम्मच यहाँ पर मैंने धनिया पाउडर लिया है। साथ ही मैंने दो medium size के प्याज जो है बारीक कट कर लिए हैं और टमाटर चार हैं उनको घिस लिया है। यहाँ पर पैन गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर मैंने सौंफ, जीरा और मेथी दाने को डालकर ड्राई रोस्ट कर लूँगी। मसाले जो हैं वो ड्राई रोस्ट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा बहुत चेंज हो गया है। बस इसको बंद कर दे फ्लेम को और ठंडा करके इसका पाउडर रेडी कर लें। तो यहाँ पर मैंने सौंफ, जीरा और मेथी दाने का पाउडर मिक्स कर दिया है इन सभी सूखे मसालों के अंदर। तो मैंने ये सारा मसाला जो है कटोरी में रख लिया है। अब इसके अंदर मैं नींबू डाल रही हूँ, आधा नींबू काट के डाला है मैंने ताकि इसके अंदर खट्टापन हो जाए। इस तरीके से बैंगन में कट लगाना है और इस तरीके से ये कट लगा के पूरा एंड को कट नहीं करना है ताकि ये सारे आपस में जॉइंट रहे। इस तरीके से कट लगा के ये सारा मसाला जो है इसके अंदर फिल करना है। मसाले को अच्छे से फिल करके इसको एक एक करके आप इस तरीके से रखते जाएं। तो यहाँ पर मैंने सारे बैंगन के अंदर मसाला फिल करके रख लिया है। गैस पर मैंने पैन रख दिया है, मीडियम फ्लेम पर है और इसमें एक बड़ा चम्मच जो है ऑयल डाल दिया है। ऑयल जो है वो गर्म हो चुका है। ऐसे ऊपर हाथ रखेंगे तो हीट आने लगेगी। बस इसी स्टेज पर मैं एक एक करके ये सभी छोटे बैंगन जो मसाला भर के मैंने रखे हुए हैं ये रख लूँगी और इसको ढक्कन लगाकर रख दूँगी दस मिनट के लिए।
ढक्कन को दस मिनट के बाद इस तरीके से अपो, अपोजिट डायरेक्शन में हटाना है। फ्लेम लो ही है। अब इस स्टेज पर एक एक करके आप इसको पलट लें। तो यहाँ पर मैंने सभी बैंगन को जो है एक बार पलट लिया है। अब वापस से मैं इसमें ढक्कन लगाकर दस मिनट के लिए फिर से इसको ढक के रख दूंगी। इस तरीके से क्या होगा कि सारे बैंगन जो हैं इवनली पक जाएंगे। दस मिनट के बाद वापस से ढक्कन को हटाएं। हमेशा ढक्कन अपोजिट डायरेक्शन में ही हटाएं। इससे क्या होता है ना, स्टीम जो है वो फेस पर नहीं लगती है। आप देख रहे हैं यहाँ पर सभी बैंगन जो हैं एक बार फिर से पलट लेने हैं। दस मिनट बाद अब वापस से इस ढक्कन को हटा दें और नाइफ से इस तरीके से प्रेस करके देखें। अगर देख रहे हैं अभी इजीली अंदर नाइफ जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि ये यहाँ पर सभी बैंगन जो हैं कुक हो चुके हैं। अब मसाला डालने के बाद में, यानी कि जो टमाटर प्याज का मसाला बनेगा उस टाइम पर इसको बैंगन को पकाने की ज़रूरत नहीं है। बैंगन को इस तरीके से भी सूखे खाए जाते हैं, कुछ लोग ऐसा भी खाना प्रेफर करते हैं। अब क्या करना है, ये सारे बैंगन जो है अलग प्लेट में निकाल लेने हैं और पैन को क्लीन कर लेना है। में से मैंने सारे बैंगन निकाल लिए हैं और जो मसाला था ना वो इस तरीके से कटोरी में निकाल लिया है, क्योंकि अगर मैं इसी मसाले में प्याज को भूनती तो वो प्याज कम भूनता, मसाले बल्कि जल जाते, तो इसलिए मैंने पैन को पहले क्लीन कर लिया। अब पैन मेरा गर्म हो चुका है। यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच जो है वो रिफाइंड ऑयल डाल लिया है। साथ में मैंने एक छोटा एक चौथाई चम्मच जो है राई डाली है, हींग डाल रही हूँ इसके अंदर एक चौथाई छोटा चम्मच। साथ ही मैंने आधा छोटा चम्मच जो है इसमें जीरा डाला है। गैस को मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा है। ये राई, जीरा ये सब गर्म हो चुके हैं, भुन चुके हैं यहाँ पर। अब मैं इसके अंदर प्याज डालूंगी और प्याज को लाइट पिंक होने तक भूनूंगी। उसके बाद में लहसुन अदरक डालूंगी।
प्याज का कलर जैसे ही डाइल्यूट हो जाता है, यानी कि जिस तरीके से लाइट पिंक हो गया है, बस इसी में मैं लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूंगी। यहाँ पे मैंने पांच लहसुन की कलियाँ और आधा छोटा अदरक, यानी कि आधा इंच के अप्रॉक्सीमेट जो है अदरक कूट कर इसके अंदर पेस्ट बना लिया है यहाँ पर, और इसको भी मैं इसके साथ डालकर भून लूँगी। अब प्याज को मेरे को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। याद रहे प्याज जलना नहीं चाहिए, गोल्डन ब्राउन होना चाहिए बस। प्याज और लहसुन अदरक अच्छे से भून चुका है, आप देख सकते हैं इसका कलर कैसा आया है। अब बस इसी स्टेज पर मैंने टमाटर डालने हैं इसके अंदर, और टमाटर को भी अभी मसाला बिना डाले ही अच्छे से भून लेना है जब तक कि इसका पानी जो है सारा सूख ना जाए। यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच जो है कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर नमक डाला है। आधा छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है। एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने लाल पिसी मिर्च डाली है। धनिया पाउडर डाला है आधा छोटा चम्मच। मसालों को अब अच्छे से मिक्स करें। यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्ची डाली है काट कर। साथ ही मैं इसके अंदर एक बड़ा चम्मच जो है मलाई का डाल रही हूँ। मलाई से क्या होगा कि जो मिर्च है वो बैलेंस हो जाएगी, साथ ही इसके अंदर स्वाद बढ़ जाएगा और इसका जो घी होगा ना, वो जो ऑयलिंग है वो अच्छा फैट होता है, तो वो भी अच्छा रहेगा इसके अंदर। इस तरीके से इसको आपस में मिक्स कर लें। आप देख रहे हैं मलाई इसके अंदर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, सारा मसाला भुन चुका है। अब इसके अंदर मैं थोड़ी सी मटर डाल रही हूँ। मटर भी इसके साथ में पक जाएगी। अब इस मसाले को अब ढक कर रख दें जब तक कि पानी साइड में बॉईल होता है। ढक्कन हटाएं और फिर से मसाले को मिक्स कर लें। मटर यहाँ पर पक चुकी है।
अब इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालना है। यहाँ पर पानी मैंने गरम यूज़ किया है, उबला हुआ पानी है ये सारा, और अच्छे से मिक्स करें इसको। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी जो मैंने जितना भी डाला था वो सारा का सारा मसाले के साथ में भुन चुका है। अब क्या करना है, अब इसमें दोबारा पानी डालना है, उबला उबला हुआ ही पानी डालना है इसमें आपने दोबारा से, और फिर से सारे मसाले को दोबारा पका लेना है। इस बार मसाला पकाने के लिए आपको ढक्कन लगाकर रखना है। बस एक बार ये मिक्स कर दिया है, अब ढक्कन लगा दें इसके अंदर। फ्लेम को लो कर दें। पाँच मिनट के बाद में ढक्कन वापस से अपोजिट डायरेक्शन में हटाना है। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है सारा का सारा ऑयल किस तरीके से ऊपर को आ गया है। अब इसके अंदर एक बारी सारे मसाले को फिर से मिक्स कर लें और सारे बैंगन जो निकाल के हमने अलग प्लेट में रख लिए थे ना, अब वो सारे बैंगन इसके अंदर एक एक करके डालें और मसाले के साथ मिक्स कर लें। ऊपर से धनिया भी डालना है। सारे बैंगन को मैंने अच्छे से मसाले के अंदर मिक्स कर लिया है। अब इसके ऊपर मैं धनिया डालूंगी। धनिया डालने के बाद में मैं इसको ढक करके पाँच मिनट के लिए रख दूंगी, ताकि जो मसाले हैं ना वो अच्छे से बैंगन के साथ में मिक्स हो जाएं। पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढक के रख दें इसे। ढक्कन को हटाएं। आप देख रहे हैं कि सब बैंगन के अंदर किस तरीके से सारे मसाले कोट हो चुके हैं और ऑयल जो है वो ऊपर ऊपर आ गया है। बस फ्लेम को ऑफ कर दें और अच्छे से मिक्स करके सर्विंग बाउल में इसको सर्व करें। स्वस्थ रहें, खुश रहें। Like, share and subscribe my channel.